Hello friends, welcome to my kitchen. आज मैं आपके लिए roohafza शरबत का churma और उसी चूरमे के modak की बहुत ही आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। तो वीडियो पूरा देखें आप रेसिपी के लिए। Thank you. Churma बनाने के लिए एक cup आटा, उसमें दो बड़े चम्मच मैं ghee ऐड करूँगी। ये देखिए, साथ ही मैं उसके अंदर दो से तीन बड़े चम्मच roohafza शरबत ऐड करूँगी। आप चाहें तो कोई सा भी शरबत ऐड कर सकते हैं गुलाब का। ये देखिए, इसको अच्छे से मिला लूँगी। ये देखिए, अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसका ये मुट्ठी बन गई है, मतलब ये तैयार है। अब इसमें थोड़ा दूध ऐड करके मैं इसका टाइट आटा लगा लूँगी। आप चाहें तो पानी से भी आटा लगा सकते हैं। फिर हम इसे ढककर 20 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसका पेड़ा बनाकर इसे बाटी वाले ओवन में सेकेंगे। आप चाहें तो रोटी बना लें मोटी और फिर इसको गैस पे धीमी आंच पे भी सेक सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए मैंने इसके ये पेड़े जैसे बना लिए हैं। मैं इसे बाटी वाले ओवन में मीडियम फ्लेम पे सेकूंगी दोनों तरफ से। अब ये सेक चुके हैं। अब मैं इन्हें मिक्सी में पीसूंगी अच्छे से। ये पीस लिया है मैंने। आप चाहें इसे हाथ वाली जो ओखल होती है उससे भी कूट सकते हैं और आप इसे थोड़ा मोटा भी पीस सकते हैं। ये देखिए, मैंने थोड़ा बारीक पीसा है। अब चूरमे को मिलाने के लिए मैं इसमें वन फोर्थ cup चीनी या फिर bura डाल सकते हैं आप। वन फोर्थ cup मैं इसमें ghee डालूंगी और दो से तीन बड़े चम्मच मैं इसमें शरबत डालूंगी और आधा छोटी चम्मच मैं इसमें इलायची पाउडर डाल के मिला लूँगी अच्छे से और ये रेडी हो जाएगा। Churma रेडी है। अब modak बनाए जाएंगे इसके। Modak बनाने के लिए मैंने थोड़ा churma अलग करके दो बड़े चम्मच शरबत ऐड किया है। बस हमें इतना ही शरबत ऐड करना है कि ये आटा, ये churma जो है ये गीला हो जाए और modak की शेप अच्छे से बन जाए। आप चाहे मावा या मलाई भी ऐड कर सकते हैं। मैंने ना चूरमे में ऐड की ना मैं modak में ऐड कर रही हूँ। ये देखिए शेप बना ली है। अब मैं स्पून का जो बैक साइड होता है उससे ये देखिए डिज़ाइन बना दूंगी और मेरे modak भी एकदम रेडी हो जाएंगे बहुत अच्छे से। ये देखिए churma और modak रेडी है। मैंने इन दोनों पे ही Pista डाला है। Thank you so much friend for watching my channel. मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल, बेल बटन प्रेस करना ना भूलें और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you friends, bye.